जय हिंद। हाल ही में यूपीएससी का एक मुद्दा बहुत चर्चा में चल रहा है। पूजा खेड़कर के खिलाफ यूपीएससी ने एक्शन लिया। यूपीएससी ने सिविल सेवा परीक्षा 2022 की अनंतित रूप से अनुशंसित उम्मीदवार पूजा मनोहर दिलीप खेड़कर के दुर्व्यवहार की विस्तृत और गहन जांच की है। इस जांच से पता चला है कि उन्होंने अपना नाम, अपने पिता और माता का नाम, अपनी तस्वीर, हस्ताक्षर, अपने ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और पता बदलकर अपनी पहचान बदलकर परीक्षा नियमों के तहत सीमा से अधिक प्रयासों का लाभ उठाया है।
और अभी तो रुको।
इसलिए यूपीएससी ने पुलिस अधिकारियों के पास FIR दर्ज करके आपराधिक अभि अभियोजन सहित उनके खिलाफ कई कार्रवाई शुरू की है। साथ ही सिविल सेवा परीक्षा के नियमों के अनुसार उनकी उम्मीदवार रद्द उम्मीदवारी रद्द करने के भविष्य की परीक्षाओं चयनों से वंचित करने के लिए कारण बताओ नोटिस भी जारी किया है। क्या कहती हैं यूपीएससी? क्या कहती है यूपीएससी?
ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है।
यूपीएससी की ओर से यह स्पष्ट रूप से कहा गया है कि अपने संवैधानिक दायित्वों को पूरा करने के पूरा करने में यूपीएससी अपने संवैधानिक जनादेश का सख्ती से पालन करता है और बिना किसी समझौते के सभी परीक्षाओं सहित अपनी सभी प्रक्रियाओं का संचालन करता है। यूपीएससी ने अपने सभी परीक्षा प्रक्रियाओं की पवित्रता और अखंडता को अत्यंत निष्पक्षता और नियमों के सशक्त पालन के साथ सुनिश्चित किया है। यूपीएससी ने जनता विशेष रूप से उम्मीदवारों से बहुत उच्च स्तर का विश्वास और विश्वसनीयता अर्जित की है। आयोग यह सुनिश्चित करने के लिए पूरी तरह प्रतिबद्ध है कि विश्वास और विश्वसनीयता का ऐसा उच्च स्तर बरकरार रहे और इसमें कोई समझौता न हो। कौन कौन है Puja Khedkar?
क्लाइमैक्स अभी बाकी है।
Puja Khedkar 2023 बैच की आईएएस अधिकारी हैं। यूपीएससी परीक्षा में ऑल इंडिया रैंक एआईआर 841 हासिल की। उनके पिता दिलीप खेड़कर भी एक रिटायर्ड प्रशासनिक अधिकारी हैं। पूजा को परमानेंट नियुक्ति से पहले एक्सपीरियंस हासिल करने के लिए पुणे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ऑफिस ऑफिस में बतौर असिस्टेंट कलेक्टर तैनात किया गया था। वह सायरन और वीआईपी नंबर प्लेट वाली एक निजी ऑडी कार का उपयोग कर रही थीं, जिसके चलते उनका पुणे से वापस ट्रांसफ़र कर दिया गया।
पकड़ा गया।
क्या कर रहा था?
पकड़ा गया ये।
क्या था ये?
पूजा खेड़कर ने क्या कहा?
छी भाई।
नोटी।
मीडिया ट्रायल में मुझे दोषी साबित किया जा रहा है। दोषी साबित होने तक मैं निर्दोष हूँ। हमारा संविधान इसी बात पर आधारित है। आप कह सकते हैं कि मुझ पर आरोप लगे हैं, लेकिन दोषी साबित करना गलत है। Puja Khedkar से जुड़े छह विवाद। पहला विवाद क्या है? अपनी पर्सनल ऑडी कार पर लाल नीली बत्ती और महाराष्ट्र प्रशासन का स्टिकर लगवाने के बाद सुर्खियों में आई। यह कार एक प्राइवेट कंपनी के नाम पर रजिस्टर्ड है। दूसरा, असिस्टेंट कलेक्टर के रूप में ज्वाइनिंग से पहले ही वीआईपी नंबर प्लेट वाली सरकारी गाड़ी, आवास स्टाफ के साथ चैम्बर और एक कांस्टेबल की मांग की। ये सुविधाएँ सिर्फ सीनियर अधिकारियों को मिलती है। पिता ने बेटी की मांगों को पूरा करने के लिए जिला कलेक्टर के ऑफिस पर दबाव डाला। पूजा ने सीनियर ऑफिसर अजय मोरे के चैम्बर पर कब्जा करने के लिए वहाँ से उनका नेम प्लेट हटा दिया। खुद को ओबीसी कैटेगरी से होने का दावा किया, जबकि ओबीसी सर्टिफिकेट के लिए पेरेंट्स की सालाना इनकम आठ लाख या इस उससे कम होने चाहिए, जबकि चुनावी हलफनामों में उनकी पिता की सालाना इनकम तैंतालीस लाख रुपए और कुल संपत्ति चालीस करोड़ है। पांचवा, यूपीएससी को दिए हलफनामे में मानसिक से अक्षम होने और देखने में भी दिक्कत होने का दावा किया किया। परीक्षा के दौरान विशेष आवासों की मांग की, लेकिन अब तक छह बार मेडिकल टेस्ट देने से इनकार कर चुकी हैं। पुणे और हल पुणे और अहमदनगर में सात अचल संपत्तियाँ हैं, जिनकी मार्केट वैल्यू सत्रह करोड़ से बाईस करोड़ के बीच है। इनमें से दो प्रॉपर्टी उनकी मां ने गिफ्ट की है। सातों प्रॉपर्टी से हर साल बयालीस लाख रुपए कमा रही हैं।